Hello everyone, welcome back to my cooking channel. तो आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के साथ नान खटाई की recipe, लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है। हम नान खटाई तो बनाएंगे, लेकिन हम बनाएंगे बादाम फ्लेवर वाली नान खटाई, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप बादाम और उसको मैं अच्छे से रोस्ट करूँगी मीडियम फ्लेम में। हमें इसको जलाना नहीं है, सिर्फ नॉर्मल रोस्ट करना है पाँच मिनट के करीब, ताकि जो हमारे बादाम है, जो उनकी कच्चेपन की स्मेल है वो चली जाए। और जब हम पाउडर बनाए ना तो जो कच्चापन जो है वो टेस्ट ना आए, तो इसलिए हम लोग इसको पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको निकाल कर इसका अच्छा सा पेस्ट, सॉरी पेस्ट नहीं, पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे बादाम हैं वो अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। आप लोग अगर रोस्टेड बादाम खाएंगे ना तो वो थोड़े ज़्यादा मीठे लगते हैं, तो अगर आप लोगों को कच्चे बादाम नहीं पसंद है ना तो थोड़ा सा रोस्ट करके खा सकते हैं, बहुत ही testy लगते हैं। तो यहाँ पे हमारे बादाम हो गए हैं और अब मैं इसको पीस लूँगी। इसका बिल्कुल बारीक पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है और ना सौ ग्राम के करीब ये बादाम होगा। अगर आप लोग चाहें तो नॉर्मल मैदे की ही सिर्फ नान खटाई बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे बादाम फ्लेवर वाली बनाई है क्योंकि मुझे पसंद है पर्सनली। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत testy लगती है। उसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ बटर, ये अमूल का छोटा वाला बटर है और इसको हम लोग मेल्ट रूम फ्रिज में नहीं रखेंगे, बनाने से एक घंटे पहले ही हमें फ्रिज से निकाल लेना है ताकि ये रूम टेम्परेचर में आ जाए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे शुगर पीस के रखी थी, आप लोग चाहें तो मार्केट से भी पिसी हुई शुगर ले सकते हैं। मैंने यहाँ एक कप के करीब पिसी हुई शुगर डाली है। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे आधा कप शुगर और ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पे कम शुगर खाते हैं इसलिए मैंने यहाँ पे इतनी ही ऐड करी है। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल फ्लफ़ी सा हमको इसको बना लेना है। ये दोनों चीज़ें एक दूसरे में अच्छे से मेल्ट हो जाएंगी और जैसे वो विप्ड क्रीम हो जाती है ना केक में डालने वाली, उस तरीके से इसमें फ्लफीनेस आ जाएगी। तब तक हम इसको, तब तक हमें इसको मिक्स करना है अच्छे से। और पाँच से पाँच से छः मिनट में ये हो जाता है। आप देख सकते हैं किस तरीके से बिल्कुल हल्की हो गई हमारी जो बटर और जो शुगर है वो दोनों। तो इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देन इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले लूँगी एक कप मैदा। आप लोग चाहें तो यहाँ आटा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मैदा यूज़ किया और जो हमने पाउडर बना के रखा था बादाम का वो मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है प्रॉपर। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ी सी इलायची। अगर आप लोग पसंद नहीं करते तो स्किप कर सकते हैं। अगर आप लोग को सौंफ का फ्लेवर पसंद है तो आप लोग यहाँ पे पिसी हुई सौंफ भी ऐड कर सकते हैं और काजू भी पीस के इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रॉपर बादाम वाली बना रही हूँ इसलिए मैंने इसमें यहाँ पे बादाम डाला है। तो मैं इसको मिक्स करूँगी। मैंने पहले सोचा कि मैं चम्मच से मिक्स करती हूँ, लेकिन चम्मच से उतना अच्छे से मिक्स नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैंने रफली एक बार पहले इसको एक साथ कंबाइन करने के लिए चम्मच का यूज़ किया है। देन उसके बाद हम लोग इसको हाथों से करेंगे क्योंकि हाथों से ही इसका अच्छे से डो बन पाएगा, चम्मच से नहीं बन पाएगा। तो इसलिए आप लोग रफली ज़रूर हाथ चम्मच से कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद हाथ से ही करिएगा जिससे जो हमारा डो है इसका अच्छे से बन जाए। और इसमें आपको ना दूध ना पानी कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। हमारा बटर और जो हमने इसमें शुगर डाली है ना वही मेल्ट होकर इसमें अच्छे से यही इसी से हमारा जो डो है वो कंप्लीट हो जाएगा।
उसके बाद हम लोग इसको हाथों से अच्छे तरीके से लगाएंगे, बिल्कुल जैसे आटा लगाते हैं ना उस तरीके से हम इसको लगाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से लगा रही हूँ। और इसमें ना क्या मोयन ज़्यादा रहता है, इसलिए हम लोग इसको जितनी बार बनाएंगे ना उतनी बार हमको इसको थोड़ा सा मिक्स करते जाना है, क्योंकि जब मोयन ज़्यादा होता है ना तो गोलियाँ बनाने में थोड़ी दिक्कत होती है। हमारा आटा लग गया है, तब तक हम लोग अपना जो oven या आप कुछ भी बोल सकते हैं कढ़ाई को प्री हीट करने रख देंगे, लो फ्लेम में रख देंगे नमक डालकर। तो यहाँ पे मैंने रख दिया है। उसके बाद अब मैं बनाने जा रही हूँ अपनी ये नान खटाई। तो इसके लिए हम इस तरीके से छोटी छोटी लोइयाँ ले लेंगे। साइज़ आप लोग अपने हिसाब से कर सकते हैं, पर छोटा साइज़ लेंगे तो बनने में जल्दी होगा, अगर बड़ा लेंगे तो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग होता है। और यहाँ पे देखिए इस तरीके से इसकी लोई बनाना है और इसको ज़्यादा दबाना नहीं है। लोई बनाने के बाद ना हमको बिल्कुल इसको हल्के हाथों से प्रेस करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से थोड़ी बहुत दरारें आएंगी, क्योंकि इसमें घी बटर का और शुगर का यूज़ हुआ है, तो थोड़ी बहुत दरारें तो आएंगी, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं होगी। हमारी जो नान खटाई है वो बहुत ही अच्छे से बनेगी, तो आप लोग इसलिए परेशान मत होइएगा अगर इस तरीके से दरारें आएंगी तो, लेकिन ट्रस्ट में बहुत testy और बहुत अच्छी बनेगी। और इस तरीके से मैंने अपनी सारी नान खटाइयाँ बना के रख ली हैं और अब हम चलते हैं इसको बेक करने के लिए। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि जो थाली है उसमें हम लोग घी लगाएंगे। अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप लोग बटर पेपर का यूज़ कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप लोग घी में इस तरीके सॉरी थाली में इस तरीके से घी लगाकर जो हमारी नान खटाइयाँ हैं उनको रख सकते हैं। बाकी इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर अभी ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, काजू या बादाम जो भी, लेकिन मैंने अभी यहाँ पे नहीं किया है, मैं बनने के बाद करूँगी। आप ये देख सकते हैं मैंने एक एक करके सारी नान खटाइयाँ रख दी हैं। और अब मैं जो हमारी प्री हीट oven या कढ़ाई जो भी आप लोग बोलें उसमें रखूँगी कटोरी। अगर आपके पास स्टैंड है तो आप लोग स्टैंड रख सकते हैं, नहीं है तो आप लोग कटोरी रख सकते हैं। उसके ऊपर ये थाली रखेंगे, फिर मीडियम फ्लेम में हम लोग इसको 20 से 25 मिनट के लिए बेक होने देंगे। तब तक हमें इसको ढक दे ढक के ही पकाना है, खोलना नहीं है। और 20 से 25 मिनट में बहुत अच्छे तरीके से हो जाएगी, और अगर नहीं हो पाती तो आप लोग 5-10 मिनट के लिए और रख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो नान खटाई है वो अच्छे से बेक हो गई हैं। बहुत ही अच्छी बनी थी, खस्ता और क्रिस्पी बनी थी, बहुत ही testy बनती हैं। तो यहाँ पे अब मैं जा रही हूँ इसको सर्व करने। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए, नहीं अच्छा लगता तो भी मुझे कमेंट करके बताइए, कुछ कमी लगती है तो आप लोग मुझे सजेशन दे सकते हैं। और अगर आप लोगों को मेरी recipe अच्छी लगी है तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि कैसी बनी थी। और मेरे वीडियोस को प्यार देते रहिएगा और मैं इसी तरीके से आप लोगों के लिए नए नए वीडियोस लाती रहूँगी। तो मेरे चैनल से बने रहिए। Thank you so much, thanks for watching, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।